J K news today में सभी दर्शकों का स्वागत है। शुक्रवार को सुबह सात बजे तवी पुल के पास एक स्कूटी मिलती है। स्कूटी के साथ ही चप्पल है और एक नोट मिलता है जिसमें एक युवती जो कि बत्तीस साल की, जिनका नाम निशा था, मुट्ठी की रहने वाली थी, उन्होंने एक नोट लिख के भेजा था कि मैं सुसाइड करने जा रही हूँ तवी पुल से। उसके बाद से ही पुलिस वालों ने एन डी आर एफ टीम को सूचित किया और तवी पुल पर एक सर्च ऑपरेशन जारी किया गया। काफी मुशक्कत करने के बाद भी कुछ भी हासिल नहीं हुआ। कहीं से भी यही ये कंफर्म नहीं किया गया कि लड़की ने सुसाइड किया भी है या नहीं। पूरा दिन एन डी आर एफ की टीम सर्च करती रही तवी में कि कहीं उस लड़की ने सुसाइड तो नहीं कर लिया। काफी वक्त तक तलाश करने के बाद निराशा हाथ लगी। वही लड़की शनिवार को घर वापस आ गई, सही सलामत, सुरक्षित। बत्तीस वर्षीय निशा मुट्ठी की रहने वाली थी और किसी ब्यूटी पार्लर में काम करती थी। नहीं पता कि किन कारणों से उन्होंने ऐसा नोट लिखा जिसके कारण घर वालों के साथ साथ बाकी लोग भी परेशान हो गए। पुलिस वालों ने एन डी आर एफ को सूचित किया, सर्च ऑपरेशन चलाया गया, लेकिन शुक्रवार को ये हादसा हुआ। शुक्रवार को उन्होंने ऐसा कहा और शनिवार को वो वापस आ गई। वापस आने के बाद निशा की फैमिली ने पुलिस वालों को सूचित किया कि निशा सही सलामत घर वापस आ चुकी है। उसके बाद पुलिस वालों ने एन डी आर एफ को बोला कि सर्च ऑपरेशन को बंद कर दिया जाए, कि जो ये सूचना मिली थी कि कहीं उस लड़की ने सुसाइड कर लिया है तभी पे, उस अभियान को रोका गया। कहीं हम देख रहे हैं कि जो नौजवान है किन्हीं चीजों से डिप्रेस्ड होकर ऐसा काम करते हैं। जान देना कोई अच्छी बात नहीं, सुसाइड करना अच्छी बात नहीं, हमें मुश्किलों से लड़ना सीखना है। लेकिन जिस तरह से ये निशा ने हमें निशा ने नोट लिख के दिया कि मैं सुसाइड करने जा रही हूँ, परेशानी सबको हुई, घर वालों को, पुलिस वालों को, एन डी आर एफ की टीम भी लगातार सर्च करती रही। अब निशा घर वापस लौट आई हैं, सुरक्षित हैं, ठीक ठाक हैं, अपनी फैमिली के साथ हैं। वहीं पुलिस वालों को ये सूचित किया गया है कि निशा अब घर पर ठीक ठाक मौजूद है। इस वजह से अब एन डी आर एफ की टीम ने भी जो सर्च ऑपरेशन जारी किया था उसे बंद कर दिया।
हम देख रहे हैं लगातार बच्चे ऐसी हरकतें करते चले जा रहे हैं। कहीं ना कहीं ये हमारे अंदर एक साइकी क्रिएट होती जा रही है कि अगर छोटी सी बात को लेकर डिप्रेस हो जाते हैं तो हम कुछ ऐसा कदम उठाते हैं जिसकी वजह से फैमिली के साथ साथ और भी लोगों को मुश्किल होती है। जब भी कभी ऐसा हो कि आप कहीं डिप्रेस्ड हैं या कुछ ऐसा है तो अपनी फैमिली से बात कीजिए, अपने दोस्तों से बात कीजिए, ताकि जो आपकी परेशानी है वो अगर आप किसी के साथ शेयर करेंगे तो शायद वो परेशानी कम हो जाएगी। बत्तीस वर्षीय निशा जो कि मुट्ठी की रहने वाली है, उन्होंने ऐसा क्यों किया इसके पीछे अभी कोई भी रीज़न नहीं पता, लेकिन बात यह है कि निशा अब घर वापस लौट कर आ चुकी हैं। उस समय हर कोई सोशल मीडिया पे यही चीज़ सामने आ रही थी कि निशा ने सुसाइड नोट लिखकर सुसाइड करने की कोशिश की गई है की है, लेकिन कहीं ये पुष्टि नहीं हुई थी कि सुसाइड किया भी है या नहीं। यहाँ पर कोई तवी पुल पर कोई कैमरा नहीं लगा, सी सी टी वी कैमरा नहीं लगा जिसमें ये क्लियर कर किया जा सकता था कि निशा ने वाकई में सुसाइड किया है या नहीं, और किसी ने उनको देखा भी नहीं था। यहाँ एक चीज जो लैक करती है वो ये है कि तवी ब्रिज पर सी सी टी वी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आए दिन ऐसी घटनाएं सुनने को नजर आती हैं, सुनने को मिलती हैं कि किसी ने सुसाइड कर लिया है। फेंसिंग भी होनी यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, ताकि अगर अगर कैमरास लगे होंगे तो कहीं ना कहीं ये चीज़ पकड़ में आने की वजह से सरकार सतर्क हो जाएगी और ऐसे जो सुसाइड के केसेस हैं उनमें कहीं कमी आएगी। बत्तीस वर्षीय निशा जो सुसाइड करके जो सुसाइड करने की यहाँ पर कोशिश कर रही थी, अब पता नहीं कहानी क्या है, क्यों उन्होंने ऐसा कदम उठाया या क्यों उन्होंने ऐसा करना चाहा, इसके पीछे क्या रीज़न था कोई नहीं जानता। लेकिन बात यह है कि अब निशा अपने घर वापस लौट आई हैं, अपनी फैमिली के साथ सुरक्षित हैं। और लाइव अपडेट्स के साथ जुड़े रहिए JK news today के साथ। कैमरामैन भुजिंदर खजूरिया के साथ मैं Neetu Singh, JK news today, Jammu.